Hello friends, मैं समिता आपका स्वागत करती हूँ मेरे अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम 36 साइज का deep neck princess cut blouse की कटिंग और स्टिचिंग देखेंगे। तो देखिए, मेन फैब्रिक है और ये मेरा अस्तर का फैब्रिक है। सबसे पहले हम अस्तर के फैब्रिक पर बैक पार्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो कपड़े के बंद भाग को अपनी तरफ करते हुए रखना है और नीचे से एक लाइन ड्रॉ करते हुए कपड़े को हम सीधा कर लेंगे। अब तैयार ब्लाउज की लेंथ मेरी तेरह इंच है, तो मैंने एक इंच बढ़ा कर ली है। आपकी जो भी लेंथ होगी उसे एक इंच बढ़ा कर ही लीजिएगा। डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर लिया है मैंने फाइव इंच, आर्म होल लिया है मैंने सिक्स इंच। स्क्रीन पर दिए हुए मेजरमेंट के अनुसार मैं ये बैक पार्ट की कटिंग कर रही हूँ, आप चाहे तो अपना मेजरमेंट ले सकते हैं। अब चेस्ट हमारा थर्टी सिक्स है तो उसका चौथा आएगा नाइन इंच और डेढ़ इंच मार्जिन का। हाफ इंच बाहर की तरफ लेते हुए ऐसी तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और एक इंच पर हम आर्म होल की गोलाई दे देंगे हल्के हाथों से। अब हम साइड से हाफ इंच डाउन कर लेंगे। अब हमें वेस्ट का मेजरमेंट लेना है, तो वो हमारा थर्टी है वेस्ट, तो उसका चौथा आएगा सेवन पॉइंट फाइव इंच, एक इंच बैक पार्ट की प्लेट्स के लिए और डेढ़ इंच मार्जिन का। देखिए, इसी तरह से हमारी बैक पार्ट की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने जैसे मार्किंग की उसी के अकॉर्डिंग बैक पार्ट को कट कर लेंगे और फ्रंट पार्ट निकालेंगे। फ्रंट पार्ट हम डायरेक्ट अस्तर के फैब्रिक पर ही निकालेंगे। तो कपड़े के बंद भाग को अपनी तरफ करते हुए रखना है और नीचे से कपड़े को सीधा कर लेंगे और हाफ इंच छोड़ते हुए, और फ्रंट ओपन है तो हम सामने की तरफ से हमें हाफ इंच छोड़ते हुए दोनों लाइन छोड़ते हुए बैक पार्ट रखेंगे और as it is back part को ड्रॉ कर लेंगे। बराबर से बैक पार्ट को ड्रॉ कर लेना है। अब हम फ्रंट का आर्म होल निकालेंगे। तो हाफ इंच अंदर की तरफ लेते हुए आर्म होल की गोलाई दे देनी है हल्के हाथों से। अब हमें फ्रंट के नेक निकालना है, तो विथ में रख रही हूँ मैं टू इंच और नेक की लेंथ रख रही हूँ मैं सेवन इंच और नीचे से विथ में टू पॉइंट फाइव इंच रखते हुए ऐसा चौकोन बॉक्स तैयार कर लेंगे और नेक का शेप दे देंगे हल्के हाथों से। अब हमें प्रिंस कट का पार्ट निकालना है, तो नीचे से ले रही हूँ मैं थ्री पॉइंट फाइव इंच पर और ऊपर से टक्स पॉइंट आ रहा है मेरा टेन इंच पर और सेंटर से पौना पौने चार इंच लेते हुए ऐसी सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और ए लाइन हमें आर्म होल की तरफ ले जानी है। अब नीचे से हम रख रहे टू इंच और लेंथ में भी रख रहे टू इंच, ऐसी सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और प्रिंस कट का शेप दे देंगे हल्के हाथों से। अब साइड से हमें सिलाई मार्जिन का हाफ इंच बढ़ा लेना है और नीचे से हमें जो डाट का है उसको हाफ इंच डेढ़ इंच बढ़ाते हुए ऐसी तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और नीचे से हमें फैब्रिक को छाट लेना है। देखिए, इसी तरह से हमारी फ्रंट पार्ट की मार्किंग भी कंप्लीट हो चुकी है। आर्म होल हम बैक का ही कट करेंगे, फ्रंट का आर्म होल हम स्टिचिंग के बाद कट करते हैं प्रिंस कट के लिए। अब ऐसे सभी पार्ट हमें अलग कर लेने हैं। नेक को भी कट कर लेंगे। अब हमारा जो प्रिंस कट का पार्ट है उसको भी कट कर लेना है और फ्रंट ओपन है तो फ्रंट की तरफ से भी उसको कट कर लेंगे और सभी पार्ट हमें अलग कर लेने हैं और जो डाट का पार्ट है उसको भी अलग कर लेंगे।
देखिए इसी तरह से अब सभी पार्ट हमारे कट हो चुके हैं और सभी पार्ट को हमें मेन फैब्रिक के साथ कट करना है। तो मेन फैब्रिक के साथ कट करते वक्त हाफ इंच बढ़ाकर ही कट कर लीजिएगा। देखिए बैक पार्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी डिजाइन के साथ। अभी ये वीडियो में हम फ्रंट पार्ट ही देखेंगे। अब हम फ्रंट पार्ट की स्टिचिंग देखेंगे। तो जब मेन फैब्रिक पर रॉन्ग साइड पर रखेंगे सभी पार्ट को और अस्तर के बराबर से सभी पार्ट को हमें स्टिच कर लेनी है और मेन फैब्रिक के साथ उसको अटैच कर लेंगे। देखिए इसी तरह से मेन फैब्रिक पर रॉन्ग साइड पर रखेंगे अस्तर के फैब्रिक और सभी पार्ट हमें इसी तरह से रेडी कर लेने हैं। अब हमारा जो मेन फैब्रिक बाहर की तरफ आ रहा है उसको हमें अस्तर के बराबर से ही कट कर लेना है। इसी तरह से हमें साइड का पार्ट भी रेडी कर लेना है। मेन फैब्रिक पर रॉन्ग साइड पर रखते हुए उसको भी रेडी कर लेंगे। अब कॉन्ट्रास्ट में मैंने गोल्डन फैब्रिक लिया है और एक पैर का मार्जिन रखते हुए उसको स्टिच की है। अब पट्टी को पलटाते हुए, पट्टी को फोल्ड करते हुए हमें कॉर्नर की स्टिच कर लेंगे। ऐसे कॉर्नर की स्टिच करने से हमारी पाइपिंग की फिनिशिंग बहुत अच्छे से आती है। अब पट्टी को पूरा पलटाते हुए पाइपिंग बाहर की तरफ निकालते हुए हमें ये स्टिच कर लेनी है। ये पाइपिंग भी हमें फिनिशिंग के साथ रेडी करेंगे। बराबर उंगली से प्रेस करते हुए पाइपिंग को बाहर की तरफ निकालते हुए हमें फिनिशिंग के साथ स्टिच देनी है। अब हमारा जो प्रिंस कट का पार्ट है उसको अटैच कर लेंगे। तो जैसे हमारा राउंड है प्रिंस कट का, उसी के हिसाब से हल्के हल्के हाथों से उसको स्टिच कर लेनी है। कपड़े को खींचना नहीं है, बराबर से उसी के बराबर से हमें स्टिच कर लेनी है। देखिए अब एक फिनिशिंग की स्टिच दे देंगे एक पैर का मार्जिन रखते हुए। देखिए इसी तरह से हमारा प्रिंस कट का पार्ट रेडी हो चुका है। अब नीचे से हमें कमर पट्टी अटैच कर लेनी है। तो कमर पट्टी ली है मैंने सीधे पट्टे में और हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए उसको अटैच कर लेंगे और पूरे कमर पट्टी को छोटे कट्स लगा लेने हैं और पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेंगे और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेंगे। अब हमारा जो बाहर की तरफ फैब्रिक आ रहा है उसको हमें कट कर लेना है और पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए एक रोप स्टिच कर लेंगे।
देखिए अब हमें हुक की पट्टी अटैच कर लेनी है। तो मैंने अस्तर के फैब्रिक की पट्टी ली है सीधे पट्टी में, और जो फ्रंट साइड में हमने हाफ इंच छोड़कर मार्किंग की थी उसी मार्किंग को कवर करते हुए पट्टी अटैच कर लेनी है। अब पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेंगे और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेंगे। अब पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए एक फिनिशिंग की स्टिच दे देनी है। आप चाहे तो रफ स्टिच भी रख सकते हैं, मैं फिनिशिंग की स्टिच दे रही हूँ। इसी तरह से हमें दोनों पार्ट रेडी कर लेने हैं। अब दोनों पार्ट रेडी कर लेंगे। दूसरे पार्ट को हमें हाई की पट्टी अटैच करनी है। तो जो हमारे फ्रंट का आर्म होल देना है, हाफ इंच अंदर की तरफ करते हुए उसको स्टिच कर लेंगे और उसको हमें कट कर लेना है। इसीलिए स्टिचिंग के बाद हम फ्रंट के आर्म होल की गोलाई देते हैं। अब दूसरे साइड में हमें हाई की पट्टी अटैच कर लेनी है। तो मैंने ये मेन फैब्रिक की पट्टी ली है। अब पट्टी को सीधा करते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेंगे और पौने एक इंच बाहर की तरफ निकालते हुए हमें पट्टी को फोल्ड कर लेना है और फिनिशिंग की स्टिच दे देंगे। ऐसी फिनिशिंग की स्टिच दे देनी है। पट्टी को कट कर लेते हैं और एक पैर का मार्जिन रखते हुए एक स्टिच और कर लेंगे। देखिए इसी तरह से हमारे दोनों पार्ट रेडी हो चुके हैं। अब दोनों पार्ट की हमें हाई हुक की पट्टी चेक कर लेनी है, कम ज़्यादा हो तो हम नेक की पट्टी लगाने से पहले उसको चेक कर लेंगे और तुरपाई की पट्टी अटैच कर लेंगे। देखिए ये उरेब में पट्टी ली है मैंने अस्तर के फैब्रिक की और एक पैर का मार्जिन रखते हुए नेक के बराबर से उसको स्टिच कर लेंगे और पूरे नेक को छोटे कट्स लगा लेने हैं। अब पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेंगे और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेनी है। अब जो हमारा बाहर की तरफ फैब्रिक आ रहा है उसको हमें कट कर लेंगे। अब पूरे पट्टी को पलटाते हुए एक रफ स्टिच कर लेंगे। बाद में हमें रफ स्टिच निकाल लेंगे और सुई धागे से उसको तुरपाई कर लेंगे। इसी तरह से हमें दोनों नेक रेडी कर लेने हैं। देखिए मेरे दोनों पार्ट रेडी हो चुके हैं। देखिए दोनों पार्ट रेडी हो चुके हैं। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।